दोस्तों आज हम इंदरपुरम के नितिखन 1 में हैं और ये मैं आपके लिए एक 3-page के फ्लैट लेखे आया हूँ काफी अच्छा फ्लैट है और क्वालिटी वाइज भी काफी अच्छा है स्पेसियस रूम है, कॉमन इरिया काफी स्पेसियस है सामने TV पैनल है और इस पर टेक्शर पिंट किया हुआ है यह इसका 1st बैडरूम है यह साथ में किचेन है उसके बाद कोमन वाशरूम कोमन वाशरूम से सटकी है, 2nd बैडरूम है और यह इसका 3rd बैडरूम है यह फ्रेंट साइड ना फ्लैट एंट और काफिस e Feel器 लैट है तो हम first bairdroom में चल ते हम पेस्ट में शुट्बचा हुआ है जो विल्ड़र करके देगा पा校 कि ए креп Gin कि कोमन टी भी पैनल है जो कि अभी हम किचन में चलते हैं मैं किचन दिखा दूं आपको किचन में यह फ्रीज का स्पेस दिया हुआ है साथ में पूरा मॉडिलर किचन है अभी इसमें किचन के साथ यह एक विंडो भी है वेंटिलेशन के लिए कि अब हम फैस्ट बैडरूम में चलते हैं नहीं सेकंड सेकंड में चलने से पहले हम मैं कोमन वाच्ट रूम दिखा दूं आपको जैसा कि बताया अभी इसमें काम बचा हुआ है जो बिल्डर करके देगा तो काम चली रहा है यह आपका सेकंड बैडरूम है सेकंड बैडरूम का यह टीवी पैनल और यह इसका अल्मिर है कि इसके साथ यह बालकनी है काफी स्पेसियस बालकनी है और गली दिखा दूं मैं आपको बिल्कुल में रोड से कनेक्ट है गली पे काफी चोड़ी है काम चल रहा है इसलिए सामने पानी बगर आई कठा हो रखा है यह सब पूरा बिल्कुल अभी नई बिल्डिंग है और इसमें अभी काम चल रहा है इस तरीके जैसे फ्रेंट पर मेला बना बना रहा है इस तरीके से इस बना रहा है अब मैं आपको थर्ड बैटरूम में लेशलता हूँ यह इसका थर्ड बैटरूम है यह इसका अलमे रहा है इसके साथ टेवी पैनल और यह अटैच वासरूम दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें भी काफे काम बचा हुआ है तो आपका इलेक्टरिसीटी का जैसे फैन, लाइटिंग, जूमर यह सारी चीजे लगेंगी इसमें अभी तो यह कंप्लीट होके थोड़ा और ज्यादा अच्छा लूक आएगा इसका अगर विजिट करने का कोई प्लान हो तो आप मुझे इस नीचे डिस्क्रिक्शन में अपना नंबर दे दूँगा, कॉल कर सकते हो, और वीडियो कैसी लगी, कमेंट में जरूर था ना, थैंकि दोस्तों कर दोस्तों